हेलो एवरीवन, ये हमारा reasoning का प्रैक्टिस सेट तीसरा है, जिसमें हम टीसीएस के द्वारा पूछे गए जो 2020, 21 और 22 में एग्ज़ाम्स हुए हैं, चाहे वो सीएचएसएल का हो, चाहे सीजीएल का हो या फिर स्टेनोग्राफर का हो, इन एग्ज़ाम्स में जो आए हुए क्वेश्चंस है इसी पैटर्न पर आधारित हम प्रैक्टिस सेट सोल्व कर रहे हैं। और जो आपका आने वाले एग्ज़ाम्स है स्टेनोग्राफर का, फ़िलहाल हम उसको टारगेट करके ये प्रैक्टिस कर रहे हैं। ठीक है, आज ये तीसरा प्रैक्टिस सेट है। इससे पहले अगर आपने दोनों प्रैक्टिस सेट नहीं किए हैं तो आप सबसे पहले उन प्रैक्टिस सेट को सोल्व कीजिए। पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, ठीक है, टेलीग्राम चैनल पर, तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर यहाँ से ज्वाइन नहीं कर पाते तो डायरेक्ट टेलीग्राम पर जा कर के आप सर्च करेंगे Sparkle Education, Sparkle Education, और वहाँ से हम ज्वाइन कर लेंगे। ठीक है, और सबसे पहले मैं आपको पीडीएफ दे देता हूँ, फिर उसके बाद सॉल्यूशन की ये वीडियो आपको प्रोवाइड कराता हूँ। तो लगभग चार बजे शाम को मैं कोशिश करता हूँ कि आपको चार बजे जो है पीडीएफ प्रोवाइड करा दूँ पूरे टेस्ट की। ठीक है, 25 क्वेश्चंस की अभी मैं करा रहा हूँ, बीच बीच में आपको 50 क्वेश्चंस मिलेंगे। ठीक है, तो वो आपको ये चलता रहेगा। ठीक है, तो चार बजे आपको पीडीएफ मिल दिलाने की कोशिश करूँगा शाम को चार पीएम पर, और छः बजे आपका छः पीएम पर आपका सॉल्यूशन सॉल्यूशन ठीक है, तो छः बजे आपका सॉल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, जो भी टेस्ट लगाने वाला बच्चा है वो आप चार बजे से लेकर के छः बजे के बीच में लगाओ और 25 क्वेश्चन को 20 या 25 मिनट में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, सभी के सभी बच्चे, ज़्यादा टाइम हम नहीं लगाएंगे। और जो भी आपको डाउट हो जिस टॉपिक में, आप कमेंट करके बता सकते हैं कि हमें इस टॉपिक में डाउट है, ये टॉपिक मुझे समझा दीजिए या इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए, तो मैं एक सेपरेट वीडियो उस टॉपिक पर बनाऊंगा। दूसरी बात, वैसे तो मैं आपको टॉपिक वाइज टॉपिक वाइज जो है वीडियोस प्रोवाइड कराऊंगा, धीरे धीरे एग्ज़ाम तक ये सारे टॉपिक वाइज मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, एग्ज़ाम तक। तो अभी थोड़ा सा टाइम लग रहा है, समय की थोड़ी कमी है, इसलिए तो अभी फ़िलहाल आप डेली प्रैक्टिस सेट लगाओ और टॉपिक वाइज भी आपको प्रैक्टिस मैं करा दूंगा। ठीक है, तो चार बजे डेली आपको अपडेट रहना है और छः बजे आपको सॉल्यूशन की वीडियो देखनी है यूट्यूब चैनल पर। तो इतना आपको कर लेना है, बाकी आपका reasoning में 45 प्लस आसानी से आ जाएंगी। और एक कल मैंने वीडियो बनाई थी reasoning के ऊपर किस तरह से क्या-क्या पढ़ना है। तो कुल आठ टॉपिक है जिसमें से 25 से 27 क्वेश्चन आपके आते हैं। अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको जा कर के देखो। आठ टॉपिक है और इन आठ टॉपिक की मैं अच्छे से प्रैक्टिस कराने वाला हूँ एक सेपरेट सीरीज के माध्यम से, ठीक है। तो वो चीज़ भी हम यहाँ पर करेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपकी reasoning में। फ़िलहाल reasoning की कर रहे हैं। इंग्लिश का भी मेरे पास प्लान है, इंग्लिश का भी प्लान है, ठीक है। तो जैसे ही मुझे टाइम मिलता है मैं आपको जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा मैराथन वीडियोज़ में चीज़ें प्रोवाइड कराने की, ठीक है। तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, बाकी आपको बुक से भी पढ़ते रहना है, ठीक है। तो बुक से ज़रूर पढ़ना है साथ साथ, ओके, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए एग्ज़ाम से रिलेटेड। तो ये थोड़ी सी बातें बतानी थी। और अगर कोई भी, अगर कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हो, सतासी इक्यानवे चौवन सत्रह बारह। तो इस पर केवल व्हाट्सअप ही आप कर सकते हो, नंबर इस पर नहीं लगेगा, ठीक है। जो भी क्वेरी है आपकी स्टडी से रिलेटेड आप इस पर जो है बता सकते हो, आपकी प्रॉब्लम सोल्व कर दी जाएगी। कुछ कोई भी प्रॉब्लम है आप बता सकते हो पढ़ाई से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए आगे स्टार्ट करते हैं, फटाफट से इस पूरे प्रैक्टिस सेट को सोल्व करते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है हमारे पास, अगर इसको इक्यावन लिखा जाता है, इसको 85 लिखा जाता है, तो इसको क्या लिखा जाएगा, ये क्वेश्चन पूछा है। तो सबसे पहले हम इसका देखते हैं, इसका क्या होता है, डी का चार, ओ <clears throat> पंद्रह, जी सेवन। तो इनको ऐड करेंगे, इन इनको ऐड करके देखेंगे, पंद्रह और चार कितने होते हैं, उन्नीस और सात छब्बीस, तो छब्बीस ये हो गए, और छब्बीस की गुणा दो से करेंगे, छब्बीस दूनी बावन और माइनस कर देंगे वन, तो कितना हो जाएगा हमारे पास इक्यावन, ये हमारे पास आ जाएगा इक्यावन। सेम वैसा ही यहाँ करेंगे, जी सात ओ पंद्रह ए वन टी ट्वेंटी, ठीक है। इन सबको ऐड करेंगे, बीस और पंद्रह पैंतीस और एक छत्तीस, छत्तीस और सात कितने होते हैं फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री को गुणा किससे करेंगे, डबल से यानी दो से, is equal to हो जाएगा एट्टी सिक्स और माइनस करेंगे वन तो एट्टी फाइव, यानी एट्टी फाइव ये मिल गया। सेम वैसा ही यहाँ पर करेंगे और जब यहाँ करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा डी ऑप्शन, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ए से लेके जेड तक आपको सभी अल्फ़ाबेट के नंबर पता होना चाहिए, तो ये सबसे पहले आपको याद करने हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा है, इसमें आपको बताना है ठीक है, आयरन, लीड एंड नाइट्रोजन, इसमें आपको बताना है क्या इसमें वेन डायग्राम बनेगा। तो ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कोई भी इसमें समान नहीं दिख रहा है, अलग-अलग ये जो है चीज़ों के नाम हैं। चलिए question number third, question number third देखेंगे। इसमें आपको बताना है जो सबसे अलग है, जो सबसे अलग है, जो सबसे अलग है वो आपको संख्या बतानी है जो सबसे डिफरेंट है। तो चलिए बताइए क्या हो सकता है। देखिए ये, अ, तेरह से अगर मैं इसको डिवाइड करके देखूँ, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस और छब्बीस यानी कि कितना बचा इक्यानवे, और तेरह सत्ते इक्यानवे, तो ये तेरह से डिवाइड है। ये क्या है, तेरह से डिवाइड है, इसको भी तेरह से हम डिवाइड कर सकते हैं। तेरह एक ना तेरह, कितना बचा सात चार ग्यारह, एक सौ सत्रह, तेरह नम्मा एक सौ सत्रह, तो ये भी तेरह से डिवाइडेड है, लेकिन ये तेरह से डिवाइड नहीं है। यहाँ पर भी देखिए तेरह से डिवाइड है ग्यारह बार, लेकिन ये ते-, तेरह से डिवाइड नहीं है। तो डिविजिबल, अ, डिविजिबिलिटी रूल्स भी जो है लग जाता है कभी कभी, कभी कभी इन क्वेश्चंस में, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन है question number four. Question number four में है, अगर इसको ये लिखा जाता है, इसको ये लिखा जाता है, कोडिंग डिकोडिंग नंबर सीरीज और फाइंडिंग नंबर, मिसिंग नंबर, ठीक है, इनसे लगभग पंद्रह क्वेश्चन आपके आने ही आने हैं, तो इनको अच्छे से करते हुए चलना है, इन पर आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन तो बहुत सारे आएंगे, पाँच छः क्वेश्चन, छः सात क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो चलिए इसका आंसर बताइए, क्या इसका आंसर हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या इसका आंसर हो जाएगा, क्या इसका आंसर हो जाएगा, क्या इसका आंसर हो जाएगा। देखते हैं, देखिए इससे ये बना, कैसे बना, अट्ठारह, एक, बीस, नौ, पंद्रह और चौदह। यहाँ पर क्या है, एक, बीस, चौबीस, सोलह, दो और ये क्या हो जाएगा, दस। तो क्या यहाँ पर आपको कुछ दिखाई दे रहा है किस तरह से, क्या हम इसको बना सकते हैं, क्या यहाँ पर कोई कोडिंग, आ, मतलब इससे कोई आपको दिख रहा है क्या बना सकते हैं, ठीक है, जल्दी से इसमें बताइए क्या बना सकते हैं, क्या बना सकते हैं, क्या तर्क लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ अट्ठारह, एक, बीस और ये क्या था, नाइन, पंद्रह और चौदह, ठीक है। यहाँ पर है एक, बीस और यहाँ पर हो जाएगा चौबीस, यहाँ पर हो जाएगा सोलह, दो और यहाँ पर हो जाएगा दस। तो यहाँ पर आपको देखना है क्या हम कैसे कर सकते हैं इसको, किस तरह से इसको सोल्व कर सकते हैं, जल्दी से देखिए फटाफट।
यहाँ पर कोई अगर देखिए, अगर मैं एक से दो तक जाऊँ तो प्लस वन करेंगे, ठीक है। इस तरह से क्या हम कर सकते हैं क्या नौ से चौबीस पे जाने के लिए और बीस से सोलह का अंतर चार, तो कोई लॉजिक यहाँ पर लग रहा है क्या? जल्दी से इसमें बताइए क्या इसमें लॉजिक लगा सकते हैं हम। तो चलिए, कोई अगर कोडिंग आपको दिख रहा है तो जल्दी से बताइए। अगर देखिए इस क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं कि हमें कोडिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती, अगर इसमें कोई कोडिंग होती तो हमें तुरंत पता चल जाता, लेकिन यहाँ पर कोई भी कोडिंग हमें दिख नहीं रही। तो इससे हमें ये बनाया, पेमेंट से हमने ये लिखा, तो इससे क्या लिखा जाएगा? सबसे पहले देखेंगे कि ये जो वर्ड है क्या हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं क्या, इसमें और इसमें ये वर्ड दिख रहे हैं क्या? सारे के सारे वर्ड दिख रहे हैं, तो सेम का सेम हम वैसे ही कॉपी कर लेंगे। जैसे एम है यहाँ पर स्टार्टिंग में, तो कहीं पर एम दिख रहा है, एम यहाँ पर है बीच में, तो एम का कोड क्या आया है यहाँ पर सी, तो सी हम लिखेंगे एम के लिए, ठीक है। ई यहाँ पर है तो ई कहीं पर दिख रहा है क्या? यहाँ पर दिख रहा है, तो ई के लिए यहाँ पर कोड क्या है डी, तो सी डी, सी डी कहाँ पर है? यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा। बाकी भी आप चेक कर सकते हो, एन के लिए क्या आएगा, एन यहाँ से देख सकते हैं, जे आएगा तो जे यहाँ पर है। इस तरीके से कभी अगर कोडिंग ना हो तो इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना, इस तरीके से भी आपके आंसर आ जाएंगे। ये वाला ऑप्शन देखेंगे, क्या हमें ये वाले वर्ड अल्फ़ाबेट मिल रहे हैं क्या? तो अगर मिल रहे हैं तो फिर सेम का सेम वर्ड हम ऐसे ही कॉपी कर लेंगे, कोई भी इसमें लॉजिक लगाने की भी आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। चलिए question number five, question number five, इसमें से सबसे अलग बताना है, सबसे डिफरेंट कौन सा होगा, सबसे डिफरेंट। तो सबसे डिफरेंट क्या हो जाएगा, चेक कर लेते हैं। M N plus one add कर दिया, एन से बीस पर प्लस सिक्स ऐड हो गया और टी से यू पर प्लस वन ऐड हो गया, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर करेंगे प्लस वन ऐड और एफ से उन्नीस पर पहुँचे यानी तेरह, एफ मतलब होता है छः, एस होता है उन्नीस, तो प्लस हमने थर्टीन ऐड किया, ठीक है। एस से टी पर प्लस वन ऐड हो गया, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। अगला देखते हैं, क्यू आर प्लस वन और आर से एक पर जाने के लिए कितना ऐड करना पड़ेगा, यानी आठ और एक नौ ऐड करना पड़ेगा। फिर ए से डी तक जाने के लिए प्लस तीन ऐड किया, क्या यहाँ पर आई जे वन, ठीक है, और जे से वी तक जाने के लिए बारह और डब्लू तक जाने के लिए एक, ठीक है, प्लस वन। तो कहीं पर कहीं ना कहीं आपको दिख रहा होगा कोई सा, देखिए यहाँ पर तो वन वन ऐड हो रहा है, वन वन ऐड हो रहा है, ठीक है। यानी इस तरीके से आप देख सकते हैं दो दो अक्षर को लेंगे तो एक एक का डिफरेंट है, यहाँ पर हम दो दो को लेंगे तो एक का डिफरेंट है, यहाँ पर भी दो दो को लेंगे तो यहाँ पर एक का डिफरेंट नहीं है, यहाँ पर प्लस तीन का डिफरेंट है, तो ये अलग हो जाएगा। यहाँ पर देखेंगे तो हम एक एक का डिफरेंस है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर एक का नहीं तीन का डिफरेंट है। तो इस तरीके से हम इसका आंसर सी लगाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। कागज़ को मोड़ा, ठीक है, मोड़ तोड़ के यहाँ से हमने कट किया, यहाँ पर कट किया, तो सबसे लास्ट में जो है उसी को पकड़ेंगे, ठीक है। उस उससे पहले वाला स्टेप स्टेप देखेंगे हमने किधर को मोड़ा था, हमने ऐसे मोड़ा है तो हम इस तरह इधर को ओपन करेंगे, तो जब हम ओपन करेंगे तो एक यहाँ पर बन जाएगा, एक यहाँ पर, और ये वाला कट यहाँ पर आ जाएगा, इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। फिर हमने कैसे मोड़ा था, इधर से मोड़ा था ना, यहाँ से, तो अब यहाँ पर ओपन करेंगे तो ये दो जो है कट्टे गोल गोल निशान यहाँ पर पहुँच जाएंगे, ये यहाँ पर पहुँच जाएंगे। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ऐसा कौन सा ऑप्शन है, हमें ये वाला ऑप्शन साफ साफ दिख रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। प्रवीण किस्मत का पिता है। प्रवीण जो है, प्रवीण, प्रवीण, ठीक है, प्रवीण कौन है, किस्मत का पिता, किस्मत, किस्मत, ठीक है, किस्मत का पिता है, तो पिता है यानी बेटे को हम नीचे लिखेंगे। आगे है और राहुल का दादा है, तो किस्मत का पिता है और राहुल का दादा है, तो राहुल कौन होगा, इसका बेटा, ठीक है, या इसके भाई का बेटा, इस तरीके से कौन हो जाएगा, राहुल, ठीक है, या तो इसका बेटा होगा या इसके भाई का बेटा, ठीक है। आगे बोला है जो सौम्या का भाई है। देखिए और की अगर बात करें तो पहले वाले की बात होती है, लेकिन अगर जो जो आ जाए जो, तो जो सबसे बाद की बात हो रही है उसकी बात करेंगे, ठीक है। तो राहुल की बात हो रही है तो राहुल जो है सौम्या का क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, भाई हो जाएगा। सौम्या का भाई कौन हो जाएगा, राहुल, ठीक है। प्रवीण किस्मत का पिता है और राहुल का दादा है, तो प्रवीण की बात चल रही है कि वो राहुल किस्मत का तो पिता है और राहुल का दादा है, कौन, प्रवीण। जो सौम्या का भाई है, तो सौम्या का भाई कौन होगा, राहुल, ठीक है, राहुल सौम्या का भाई होगा। आगे है सौम्या की माँ टीना की शादी। अब सौम्या की माँ कौन है, टीना।
टीना, सौम्या की माँ टीना है। इसकी शादी विवेक से हुई, तो विवेक, विवेक, ठीक है, विवेक से हुई। अब देखिए राहुल का पिता किस्मत नहीं होगा, क्योंकि इसकी, इसकी माँ कौन है, टीना, और टीना की शादी किससे हुई है, विवेक से। तो विवेक इसका पिता होगा। विवेक किसका पिता होगा, राहुल का, और ये दोनों आपस में भाई होंगे। हुई। टीना किस्मत की बहन है, टीना किस्मत की बहन है, तो विवेक प्रवीण से किस प्रकार संबंधित है? विवेक प्रवीण से टीना किस्मत की बहन है, टीना, तो टीना, अच्छा टीना किस्मत की बहन है, विवेक किस्मत का बहन, किस्मत की बहन नहीं है, ठीक है। तो ये अगर किस्मत की बहन है टीना, तो उसका पति कौन हो जाएगा, ठीक है, इसका कौन हो जाएगा, इसकी बेटी का पति। तो प्रवीण की बेटी का पति कौन हो जाएगा, इसका दामाद हो जाएगा। तो दामाद इसका यहाँ पर आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको अभी दिखाता हूँ, इसमें क्या गलती ये कर रहे हैं लोग, ठीक है, इंग्लिश ट्रांसलेशन में अभी मैं दिखाता हूँ, ठीक है। इसमें आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में अगर होगा तो दामाद हो जाएगा, ठीक है। एक सेकेंड, ये डी आप, डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, तो डी हो जाएगा। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ इसमें, ठीक है, जो कि पिछले क्वेश्चन में भी मैंने देखी थी और मैंने सोचा ये क्वेश्चन गलत है तो वही वो मैंने इसको वहीं पर स्किप कर दिया था। ये जो है देखिए, एक मिनट रुकेंगे, यहाँ पर इंग्लिश ये जो है मेरे को ये लग रहा है कि ये जो थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक है, ये जो दादा का दादा नहीं होगा वो नाना, नाना के रिश्ते में आएगा वो, ठीक है। तो एक बार आप इसको चेक कर सकते हो, दादा नहीं वो नानी के, नाना के रिश्ते में होगा, तब जा कर के ये, ये जो है सवाल सही है, ठीक है, इस, इसके हिसाब से, ओके, सारी चीज़ों के हिसाब से। तो ये चीज़ें आपको देखनी होगी। ग्रैंडफादर यहाँ पर लिखा हुआ है, दादा के लिए भी यूज़ करते हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से यहाँ पर नाना होगा, तब जा कर के वो एक्यूरेट आंसर आएगा। आंसर बिल्कुल सही है, क्योंकि बेटी का, बेटी का बेटा कौन होता है, नाती होता है, नाती, और नाती यानी वो कौन हो जाएंगे, उसके नाना हो जाएंगे, ठीक है। यानी इसकी आ, मतलब मम्मी के जो पिता होते हैं वो कौन होते हैं, नाना होते हैं, दादा नहीं होते। इस तरीके से जो है थोड़ा सा मिस्टेक यहाँ पर मुझे लग रहा है। बाकी आपका क्वेश्चन जो है सही है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है next, question number next question number आठ है। क्वेश्चन नंबर आठ में आपको बताना है, ठीक है, सबसे अलग कौन सा विकल्प होगा, ठीक है।
भोजन भूख, तो भोजन का संबंध भूख से है, पानी का प्यास से है, ठीक है। वायु का घुटन, जब घुटन होती है तो वायु की आवश्यकता होती है। प्रतिभा का शिक्षा से नहीं, ये हमारा अलग हो जाएगा, यही हमारा जो है आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें छिपी हुई आकृतियाँ आपको बतानी है कहाँ पर है, तो कहाँ पर है जल्दी से इसमें बताइए। छिपी हुई आकृति, छिपी हुई आकृति कहाँ पर है? तो छिपी हुई आकृति कहाँ पर है भाई, कहीं पर दिख रही है क्या? ठीक है, इसको अगर हम लगा इस तरह से ये, ये हो जाएगी, ये, ये हो जाएगी हमारी आकृति, ठीक है। तो यानी ऑप्शन नंबर एक आ जाएगा। इस तरह से आप देख सकते हो ये वाली इतनी इतनी, ठीक है, समझ में आया? तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर क्या आएगा क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए इसमें जो है दो बने हुए हैं, एक पूरा डार्क है, एक जो है खाली है बीच में से। तो इधर भी हमने क्या किया, दो दो डबल कर दिया, इधर खाली और डबल क्या हो गया, डार्क हो गया। लेकिन यहाँ पर तो सिंगल है, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर डबल गोल आ जाने चाहिए, ठीक है। डबल गोल यानी ऑप्शन नंबर डी सही है, बिल्कुल आंसर हमारा, ठीक है। Question number eleven, question number eleven, ecstasy gloomy यानी उत्साह का हो जाएगा उदासी, अपोजिट हो जाएगा बिल्कुल। तो ऐसा अपोजिट वर्ड कौन सा है, अपोजिट वर्ड कौन सा है? अपमान का हो जाएगा उन्नति, कोई अपमान कर रहा है और दूसरी तरफ उसकी उन्नति हो रही है, तो अपोजिट यहाँ पर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें आपको काउंटिंग करके बता रहा है कितने त्रिभुज है, कितने त्रिभुज है। सबसे पहले इस जो स्क्वायर है इसमें हम काउंट कर लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब ये बड़ा बड़ा हो जाएगी चार छः और एक सात आठ, सॉरी ठीक है, छः और एक सात और एक सामने का आठ, फिर एक ये बड़ा वाला नौ दस ग्यारह और एक बारह, ठीक है, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस, बीस और एक ये बड़े बड़े बीस और चार चौबीस, चौबीस है ना, मतलब ये वाले चारों कोटों पर जो है ये, ठीक है, चौबीस, चौबीस ये हो गई और चौबीस और देखिए बड़े से बड़ा, ठीक है, चौबीस और एक इधर पच्चीस, एक इधर छब्बीस, छब्बीस, तो छब्बीस तो ये हो गए, ठीक है, छब्बीस, छब्बीस, छब्बीस के बाद हमारे पास कहाँ पर बच रहा है छब्बीस, एक ये देख सकते हो, शायद एक काउंट हो गया छब्बीस, तो लगभग लगभग इसमें आपके छब्बीस तो ये हो गए, कहीं पर जो है छूट रहा है, छब्बीस, छब्बीस ये हो गए और ठीक है छब्बीस, शायद ये हमने काउंट नहीं किया, तो ये इसमें लगभग जो है तीस जो है ट्रायंगल है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, इसमें आराम से अगर आप गिनोगे तो इसमें आराम से हो जाएंगे, कोई ट्रिक की इसमें वो नहीं होती, ठीक है। ध्यान से गिनेंगे तो हमारे सारे के सारे गिने जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो तीस इसका आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए एक सौ छत्तीस, चार सौ उनहत्तर, दो सौ सैंतालीस इज इक्वल टू क्या क्या आएगा, जल्दी से बताइए, ठीक है। क्या आएगा जल्दी से बताइए। देखिए कभी कभी क्या होता है, कभी कभी क्या होता है, ठीक है, कभी कभी क्या होता है बताइए, क्या होता है कभी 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 ऐसा होता है हम जो है लॉजिक लगाने की कोशिश करते हैं कि यार इसमें ख़तरनाक लॉजिक होगा, ये होगा, वो होगा, तो लेकिन बहुत आसान होता है क्वेश्चन सॉल्व करना। हम इन दोनों का ऐड करेंगे, देखिए एक तो लॉजिक ये बन रहा है कि इसमें तीन ऐड किया, फिर इसमें भी तीन ऐड किया, इसमें भी तीन ऐड किया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जब हम तीन तीन ऐड करेंगे तो क्या यहाँ पर ये हमें मिल रहा है, ये वाली संख्या कहीं पर है क्या, तीन सात दस नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, यहीं पर ख़त्म हो जाएगा लॉजिक, ख़त्म कर दो बिल्कुल। अगला लॉजिक है हमारे पास, इन सबको ऐड करो, ये भी लॉजिक बनता है, इन सबको ऐड करेंगे तो पाँच कितना हो जाएगा, पाँच सॉरी ये हो जाएगा छः सौ पाँच, छः सौ पाँच जब इसको ऐड करेंगे। क्या हमारा इसको यानी इस इस संख्या को और ऑप्शन वाली संख्या कोई सी हम उठा करके ऐड करें, क्या हमारे पास ये बन रहा है छः सौ पाँच बन रहा है क्या? कोई सी संख्या को ऐड करेंगे जब हम दो सौ सैंतालीस में, क्या हमें ये मिल रहा है क्या? बिल्कुल मिल रहा है, मिल जाएगा ऑप्शन नंबर बी को जब हम उठाएंगे तो। दो सौ सैंतालीस में तीन सौ अट्ठावन ऐड करेंगे तो छः सौ पाँच हमारा आंसर हो जाएगा, यानी यहाँ पर भी छः सौ पाँच हो गया ऐड करके, यहाँ भी छः सौ पाँच, तो इसको हम आंसर मानेंगे, ठीक है। लॉजिक के साथ है ये, तुक्के नहीं मार रहे, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारे पास, ओके, इसमें आपको बताना है इसके जैसा कौन सा ऑप्शन है, इसके जैसा कौन सा ऑप्शन है, जल्दी से बताइए, ठीक है। ग्यारह दूनी बाईस और दो चौबीस, ग्यारह दूनी बाईस प्लस दो कितना हो जाएगा, चौबीस, चौबीस हो जाएगा। अब चौबीस दूनी अड़तालीस माइनस दो कितना हो जाएगा, छियालीस। तो इस तरीके से ये बन गया। वैसा ही हमें ऑप्शन ढूंढना है इसी की तरह, तो ऑप्शन हमें ये मिल जाएगा। तेरह दूनी छब्बीस, तेरह दूनी छब्बीस प्लस दो अट्ठाईस, अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन माइनस दो चौवन, यानी ये वाला हमारे पास जो है बन गया ऑप्शन अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस ये हो गया, ठीक है, और चौवन ये बन गया। तो लॉजिक के साथ जो है हमें आंसर मिल गया, कोई दिक्कत नहीं आई। क्वेश्चन नंबर अगला है क्वेश्चन फिफ्टीन, इसको ये लिखा जाता है तो इसको क्या लिखा जाएगा?
अगर हम ध्यान से देखेंगे तो सेम टू सेम वर्ड हमें मिल रहे हैं, आगे पीछे करके लिखा गया है, बाकी सारे के सारे वर्ड सेम है। ठीक है, तीन तीन को हम डिवाइड करेंगे, देखते हैं कैसे इसको सेट किया गया है। सी का सी हमने लिख दिया, फिर ए और एन को आपस में बदल दिया, तो यहाँ पर भी ऐसे करेंगे। क्या करेंगे, स्टार्टिंग का लेटर ऐसे लिख देंगे, यानी पी हमने ऐसे लिख दिया, फिर अगले दो लेटर को चेंज कर दिया तो ए एल कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर सी ई है, यहाँ पर क्या हो जाएगा ई सी, तो यहाँ पर टी ई है तो यह ई और टी हो जाएगा, आर को आर लिख देंगे, P A L E, P A L E, L E T R, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर अगला है, इसमें सबसे अलग कौन सा है वो हमें बताना है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले गैप देखेंगे, क्या हमारा गैप बन रहा है, तीन सात बारह सोलह, ठीक है, नौ तेरह पंद्रह उन्नीस, तो देखते हैं गैप कितना, चार पाँच और यहाँ पर चार, चार और यहाँ पर दो, यहाँ पर कितना हो जाएगा चार। ठीक है, आगे देखते हैं तीन छः दस तेरह, तो यहाँ पर तीन का, यहाँ पर चार का, यहाँ पर कितना हो जाएगा तीन का। ठीक है, आगे देखते हैं आठ बारह उन्नीस तेईस, चार का, और यहाँ पर कितना हो जाएगा सात का, और यहाँ पर चार का। तो क्या इसमें हमें आंसर दिखाई दे रहा है, कौन सा हमारा आंसर है? ठीक है, क्या इसमें आंसर हमें दिख रहा है, चार का गैप है, चार का गैप है। ठीक है, यहाँ पर चार का है, नौ चार तेरह और पाँच और चार पंद्रह, चार कितने होते हैं उन्नीस। ठीक है, छः तीन नौ दस और तीन तेरह, तो ये भी सही है। ठीक है, यहाँ पर कितना हो जाएगा छः, सॉरी तीन और छः के बीच में तीन का गैप, दस और तेरह के बीच में भी तीन का गैप हो गया, आठ और एल यानी बारह यानी चार का गैप, और लास्ट में भी कितना हो जाएगा उन्नीस और डब्लू चार का गैप। तो यहाँ पर क्या इसका लॉजिक बैठ रहा है, जल्दी से इसमें देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर भी चार का डिफरेंट है, मतलब इसमें चार चार का डिफरेंट है, लॉजिक यहाँ पर है, चार चार का अंतर है शुरू के दो अल्फ़ाबेट में और लास्ट के दो अल्फ़ाबेट में, लेकिन यहाँ पर तीन तीन का डिफरेंट है, यही हमारा आंसर हो जाएगा, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को देखते हैं। सेवनटीन, ठीक है, ए का अर्थ है जोड़ना, बी का ये, सी का ये, ये यहाँ पर दे रखा है। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे, ए की जगह लिखेंगे प्लस, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है जोड़ना है। जी का अर्थ है गुणा करना, तो गुणा करेंगे, फिर गुणा, फिर गुणा। सी का अर्थ है यहाँ पर घटाना, माइनस करेंगे। तो इस तरह से हम जब रख के कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसको आप सॉल्व करेंगे, ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं है, इजी क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको मिरर इमेज है, ये आपको बताना है क्या इसकी मिरर इमेज बनेगी। देखिए जब मिरर इमेज बनाते हैं तो सारी चीज़ें उलट जाती है, ठीक है। जैसे Z यहाँ पर है तो वो इधर की साइड में आ जाएगा Z, और बदल जाएगा, पलट जाएगा। जैसे Z ऐसे बनता है तो इधर जाके क्या क्या हो जाएगा, ऐसे बन जाएगा उल्टा, ठीक है। तो ऐसा Z कहाँ पर दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है एक ही ऑप्शन में। तो एक अल्फ़ाबेट को पकड़ के भी आप सोल्व कर सकते हो, ठीक है। उल्टा Z यहाँ पर है तो डी ही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नाइनटीन क्वेश्चन नंबर, इसमें आपको फिल करना है। तो फिल करने के लिए जल्दी से क्या करेंगे, क्या करेंगे, सीरीज है, ठीक है। इसमें बताइए क्या इसका आंसर आ जाएगा, तो डायरेक्ट अब आंसर हो जाएगा ये वाला, ठीक है। A N D A N D A N D A N D, तो ये हमारा आ जाएगा। तीन तीन के हमने टुकड़े कर लिए यहाँ पर, तीन तीन के, ठीक है। ए एन डी, फिर ए लास्ट में आ जाएगा, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, A N D A N D A N D A N D A N D, ठीक है। यह हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ओके, इसमें आपको बताना है सबसे अलग कौन सा है, लड़का, बच्चा, महिला, आदमी। लड़का, बच्चा, महिला, आदमी, तो क्या हो जाएगा इसमें आंसर, ऑप्शन नंबर बी, यानी बच्चा इसमें अलग हो जाएगा। देखिए बच्चे का एक तरीके से ये कॉन्सेप्ट लगा सकते हो कि बच्चे का जेंडर नहीं पता होता, ठीक है। लड़के का जेंडर पता है कि लड़का है, महिला है तो महिला, आदमी मतलब पुरुष है, लेकिन बच्चा पुरुष भी हो सकता है और महिला भी हो सकती है, ठीक है। तो यही हम आंसर लगाएंगे, ठीक है। चलिए तो आगे है हमारे पास सार्थक क्रम बताना है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का हमें सार्थक क्रम, चलिए सबसे शुरू में क्या आएगा, फिर उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद क्या आएगा, वैसे हमें जो है इसको क्रम में लगाना है। तो हमारा ये हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर डी। सबसे पहले बिजली घर बनेगा, एक मिनट, सबसे पहले रिवर, रिवर पर डैम बनाते हैं, ठीक है, रिवर होगी, फिर उसके बाद वहाँ पर डैम बनेगा, ठीक है, कोई रिवर होगी इस पर डैम बनेगा, डैम के बाद जो है पावर हाउस बनाया जाएगा वहाँ पर, ठीक है, फिर क्या वहाँ से पावर हाउस से बिजली बनेगी और बिजली से रोशनी होगी, ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं ट्वेंटी टू, तो बाईस क्वेश्चन, बाईस नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस में आपको बताना है किन, इसमें आपको प्लस का मतलब है भाग, तो चिन्ह बदलने हैं बेसिकली, गुणा की जगह भाग रखना है, प्लस की जगह गुणा रखना है, ठीक है, सॉरी भाग की जगह प्लस रखना है, गुणा की जगह माइनस रखना है, जो जो दिया हुआ है वैसे आप रखोगे यहाँ पर और कैलकुलेशन करोगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर छियासठ, ठीक है, बी हमारा आंसर हो जाएगा। कैलकुलेशन कर लोगे कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, बोर्ड मास का नियम आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, इसमें अगर मंडे को ये लिखा जाता है तो इसको क्या लिखा जाएगा, क्या लिखा जाएगा। देखिए हमें सारे के सारे सेम टू सेम अल्फ़ाबेट दिख रहे हैं तो आगे पीछे करके ही लिख दिया गया है, बाकी और कुछ नहीं किया गया, ठीक है। तो कैसे करेंगे, एम को हम ले गए सबसे लास्ट में, तो ए को भी ले जाएंगे हम सबसे लास्ट में, तो ए सबसे लास्ट में पहुंच जाएगा, ठीक है। अब क्या किया गया है, ओ को ले गए हम एक नंबर आगे, यानी दो दो अल्फ़ाबेट को हमने आपस में बदल लिया, एन की जगह ओ आ गया, ओ की जगह एन आ गया। तो हम क्या करेंगे, इन सॉरी ये जो अल्फ़ाबेट है एल और डब्लू, इनको हम लिखेंगे यहाँ पर, एक सेकेंड एक सेकेंड, यहाँ पर पहले स्टार्टिंग में लिखेंगे डी आया यहाँ पर, और फिर क्या आया, यानी ये जो लास्ट के हमने अल्फ़ाबेट लिए, फिर ये कर दिया डी एन ओ, ठीक है, डी एन ओ। तो लास्ट के दो अल्फ़ाबेट छोड़ करके, दो अल्फ़ाबेट छोड़ करके ए डब्ल्यू एल, तो ए डब्ल्यू एल ये कर दिया हमने। फिर क्या हुआ, ए वाई है यहाँ पर, ए वाई को ए वाई ऐसे ही लिख दिया, तो यहाँ पर क्या है, वाई एस है तो वाई एस को ऐसे ही लिख देंगे, वाई एस को सेम टू सेम लिख देंगे, तो A W L Y S A ये वाला ऑप्शन हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। समझ में आया, सेम टू सेम वैसा का वैसे ही लिख दिया, जिस पोजीशन पे हमने यहाँ पर लिखा है वैसे ही वैसे ही इस पोजीशन में ये वाले अल्फ़ाबेट भी हम लिख देंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, ठीक है। इसमें क्या किया गया है, चार के सामने चार के विपरीत दिशा में क्या होगा, चार एक ही पासे की चार अलग अलग स्थितियाँ हैं, तो चार के विपरीत पूछा है क्या होगा। चार से अलग क्या है, पाँच है और छः है, ठीक है, छः है और पाँच है। क्या पाँच और छः कहीं पर दिख रहा है? बिल्कुल यहाँ पर है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, विपरीत हो जाएगा, यानी एक आ जाएगा इसका आंसर ये वाला, ठीक है। बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए लास्ट में हमारे पास कथन निष्कर्ष का क्वेश्चन, कथन निष्कर्ष, ठीक है, कथन निष्कर्ष, सभी पेन कागज़ है, सभी पेन क्या है, सभी पेन कागज़ है, सभी पेन कागज़ है, कुछ कागज़ ब्लेड है, कुछ कागज़ जो है क्या है, ब्लेड है, ठीक है। सभी ब्लेड चाकू है, सभी के सभी जो ब्लेड है वो चाकू के अंदर आ जाएँगे, ठीक है, सभी ब्लेड चाकू है। तो ये तीनों के तीनों हमने क्या कर लिया, एक डायग्राम बना लिया तीनों कथन का। अब निष्कर्ष देखते हैं, निष्कर्ष क्या कहता है, निष्कर्ष क्या कहता है, निष्कर्ष क्या कहता है, ठीक है। कुछ चाकू कागज़ है, सम नाइफ्स आर पेपर्स, यानी कुछ चाकू कागज़ है, कुछ चाकू, ये जो चाकू है कागज़ है, बिल्कुल सही बात है, कुछ चाकू का हिस्सा कागज़ के अंदर आ रहा है तो सही है ये तो। कुछ ब्लेड पेन है, कुछ ब्लेड पेन है, तो ब्लेड का और पेन का संबंध यहाँ पर दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा पहला ही जो है सही, सही है, दूसरा गलत है, यानी केवल निष्कर्ष पहला सही है, तो हमारे पास ये ऑप्शन राइट हो जाएगा। ये थे 25 क्वेश्चन जो कि दो हज़ार बीस में पूछे गए थे। इसी तरह से मैं आप आगे भी आपको सारे के सारे क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराने वाला हूँ। लगभग लगभग हम हंड्रेड क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, ठीक है, reasoning के एग्ज़ाम तक। आने वाले कुछ टाइम में मैं आपको डबल एक दिन में दो प्रैक्टिस सेट कराऊंगा, पच्चीस क्वेश्चन का, पचास करेगा तो एक रहेगा। इसी तरह से आगे इंग्लिश की भी जो क्लासेस स्टार्ट होने वाली है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching this video. Channel को कर लीजिए सब्सक्राइब और पढ़ते रहिए अच्छे से। धन्यवाद।